अगर आप किसी इंसान को जानते हैं जो शेर मार्केट से ही पैसा कमाते हैं उनका सारा पैसा समझ लीजे लगबग हलो नमस्ते पेचेटों मैं हूं मैंनी शावजार यह पेचेट प्रॉफिट इंडिया का पहला यूट्यूब चानल जो डेडिकेटेड आपकी फिनांशल फ्रीडम के लिए इस चैनल पर मैं नहीं वीडियो बनाता हूं फॉर्ट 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 तारीक को हर मही बने की और यह वीडियो बनता है दुनों हिंदी और अंग्रीजी बाशा में ताकि आप इन्हें अपने लैंग्विच प्रिफरेंस के इसाब से देख सके इन वीडियो में आपके साथ बात करता हूं अपने पैसों को कैसे आप मैनेज कर सके कैसे बढ़ा सके और कैसे आप पेचेक से अपना financial freedom पा सके मैं इस चैनल पर पिछले एक साल से वीडियो बना रहा हूं तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा और बेल आइकन जरूर दबाएगा ताकि आपको आने वाले new वीडियो के बारे में notifications मिलती रहें आज के वीडियो में मैं आपके साथ बात करना आला हूं finance के दुनिया के सबसे complicated instrument के बारे में जो है futures और options futures and contract समझ लीजिए काफी investment bankers और traders का lifeline है अगर आप किसी इंसान को जानते हैं जो share market से ही पैसा कमाते हैं उनका सारा पैसा समझ लीजिए और बार contract इसके लिए कह रहा हूं क्योंकि यह किसी तरी की shares या mutual funds नहीं जिसके आप units खरीद सके या X number of shares खरीद सके यह contract होता है और इस contract में अगर एक investor चाहे तो कम पैसे डाल कर एक बड़ी value का contract ले लेता है और उसके ओपर trading करता है मैं आपको इस वीडियो में इसके बार contract से दूर रहने की suggestion दूंगा यह बहुत ही volatile होता है यह बहुत ही risky होता है और 98% traders अपने पैसे इन्हीं instruments में जलाते हैं अगर आप full time trader नहीं हैं अगर आप अच्छे से instruments को नहीं समझते हैं तो आप बहुत बढ़ा नुकसान कर सकते हैं इसलिए जितना हो सके इन contract से दूर र करता है इसको मैं आपको समझाऊंगा एक example की तौर में समझ लीजिए एक company है company A तो company A के 20 share का एक lot बनता है यह lot का size share market decide करती है company A के share का price market में 1000 रुपया पर share है तो 20 share के हिसाब से per lot का size हुआ 20,000 रुपय का या price हुआ 20,000 रुपय का अगर देखा जाए तो आपको एक छोटा लगेगा amount लेकिन lot sizes generally बहुत बढ़े होते हैं और लाखों रुपय तक के एक lot बनते हैं लेकिन example समझाने के लिए एक 20,000 रुपय का अनुमान पर lot के हिसाब स हम आगे बढ़ सकते हैं अब समझ लीजे इस investor को 20 lot की trading करनी है तो 20,000 रुपय का एक lot 20 lot मतलब 4,000,000 रुपय का उसका पूरा trade का value हो गया अब यह 4,000,000 रुपय का trading करने के लिए उसको broker को 4,000,000 रुपय देने की जरूरत नहीं है आप कौनसे trader के साथ trade करते हैं आपका portfolio का size क्या है आपके पास पहले कितना पैसा आपने उनके साथ trade करा हुआ है आपके relations कैसे हैं इसके हिसाब से आपका margin amount decide होगा अब समझ लीजे इस example के लिए हम 5% का margin size पकड़ते हैं तो as an investor अगर आपको यह 20 lot खरीदने हैं 20,000 रुपय के तो आपका total transaction value 4,000,000 रुपय का हुआ औ और आपको उसका सिर्फ 5% याने की 20,000 रुपय का margin भरना पड़ेगा contract खरीदने के लिए अब आप समझ लीजे आपने 20,000 रुपय में 4,000,000 रुपय की चीज़े खरीदी हैं बाकी का 3,800,000 रुपय का क्या आपने उसका betting किया है एक तरह से यह अनुमान लगाया जा सकता है अगर उस share का price एक रुपया बढ़ा तो आपको क्योंकि आपके पास 400 share हैं पूरे lot में आपको 400 रुपय मिलेंगे अगर एक रुपया घटा तो आपका 400 रुपय का नुकसान होगा इसी में अगर lot size समझ लीजे लाखों के हैं और हजारों share आजाते हैं उसमें तो हर lot के साथ हर रुपय के साथ पूरे transaction का value कुछ हजारों रुपय से उपर या नीचे होता है अगर आपको कोई भी कहता है कि share बजार में 60 होता है अगर कोई भी आपको कहता है कि share बजार जुआ है तो ये है उस बजार के जुए का अनुमान आज की तारीक में आप commodities में future और options के lot बहुत सारे लोग बहुत सारा पैसा इसमें गवा चुके है futures और options में trade करना गलत नहीं है लेकिन अगर आपको ये दोनों instruments को use करना नहीं आता है और अगर आप इसमें पैसा invest कर लेते हो तो मेरी बात मान लीजिए इसमें आपके घाटे के chances बहुत जादा हो जाते हैं and after one point of time ये घाटा बहुत जादा भारी पड़ता है लोगों को अगर आपने कभी सुना होगा कि कोई इनसान 15 साल 20 साल 30 साल से पैसा कमा रहा था शेयर मार्केट में लोग एक एक हफते में एक दिन में कंगाल हो जाते हैं क्यूंकि उन्होंने कोई गलत lot खरीद लिया उन्होंने को ये बहुत ही जादा difficult हो सकता है आप पहले ही इतनी मेहनत करके पैसा कमाते हो अपना पेचेक कमाते हो क्यों इतनी स्ट्रेस और पाल रहे हो अच्छे से उस पैसों को इन्वेस्ट करो हमारे पिछले वीडियो देखो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो आपको अगर कोई सव नॉलेज या confidence ना हो यह तो हुई futures की बात options समझ लीजे जहां पर futures में अगर आपने 5% या 8% या 10% का margin रखा था option में तो आप सिर्फ 1 या 2% का margin रखते हो और उसमें bet size और बड़ी हो जाती है options में समझ लीजिए कभी कभी unlimited profit या unlimited loss का भी opportunity होता है तो अगर unlimited profit अगर बहुत जादा सुनाई देता है तो unlimited loss भी उतना ही जादा खतरनाग होता है इसलिए मैं आपको strictly मना करता हूँ कि किसी भी तरह के future या option trade से दूर रही है मैं आशा करता हूँ आपको आज के वीडियो से कुछ सीखने मिला हो अगर आपको ये topic के बारे में बिलकुल नहीं पता था और अगर आपने आज कुछ नया सीखा है तो please इसे अपने social media पे share कीजे ताकि दूसरे लोगों को futures और options के बारे में थोड़ा और knowledge मिल सके अगर आप किसी को जानते हैं जो हमेशा थोड़े टायम में जादा पैसा कमाने की बात करता है या share market में बहुत पैसा कमाने की बात करता है तो उसके साथ ये video share करना बिलकुल ना भूलिएगा हो सकता है किसी के बहुत सारा पैसा बच जाए किसी का बहुत सारा नुकसान बच जाए और उससे आपको दुआएं मिले तो बस पेचेक प्रोस आज के लिए इतना ही अगर आपको आज का वीडियो पसंदा है तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करना ना भूलेगा अब आपसे मुलाकात होगी आने वाले अगले वीडियो में तब तक के लिए मुस्कराते रहें अपने चाहने वालों का ध्यान दीजिए और खुश रहें कच्छिंग